अगर मेडिसिन्स और हेल्थ से रिलेटेड आप इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को knowledge4care। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Supari Pak के बारे में, इसके क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, कैसे लेना है, ये सारी जानकारियाँ जो है आज की इस वीडियो में आपको दूंगा। तो देखिए, इस Supari Pak को बहुत सारी बड़ी-बड़ी कंपनियां बनाती हैं, जैसे कि baidyanath हो गई, dabur हो गई, hamdard हो गई, और इसके ग्रेन्यूल्स भी आते हैं। अब इसको Supari Pak को खरीदना कहाँ से है, तो देखिए जो भी लोकल आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर होते हैं वहाँ से आप इसको ईजिली खरीद सकते हो, या फिर आप इसको ऑनलाइन भी खरीद सकते हो। तो मैं नीचे लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो उधर से आप जो है इसको घर बैठे बैठे भी मंगा सकते हो। अब ये जो है हंड्रेड परसेंट वेजिटेरियन है और कोई भी इसमें हार्मफुल केमिकल यूज़ नहीं हुआ है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है, मतलब सभी लोग इसको ले सकते हैं। अब देखिए इसके इंग्रेडिएंट के बारे में बात करते हैं, Supari Pak में क्या-क्या है। तो देखिए सबसे पहले तो सुपारी है इसमें, इसके अलावा और भी इंग्रेडिएंट हैं जैसे कि बादाम गिरी, पिस्ता, लवंग, मुनक्का बीज, नाग केसर, शतावरी, बंसलोचन, शहद, इस प्रकार से और भी इंग्रेडिएंट होते हैं जो कि कंपनी के अनुसार थोड़े बहुत ऊपर नीचे होते रहते हैं। तो देखिए काफ़ी इंग्रेडिएंट हैं जो कि आपके हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छे हैं। अब हम इसके फ़ायदे के बारे में बात करते हैं। तो देखिए ये जो Supari Pak है स्पेशली लेडीज़ के लिए बनाई गई मेडिसिन है, लेकिन स्पेशली मतलब ऐसा नहीं है कि मेल इसको नहीं ले सकते। अब हम इसके फ़ायदे के बारे में बात करें तो जो लेडीज़ इसको लेती हैं तो क्या-क्या फ़ायदे मिलते हैं। तो देखिए अगर लेडीज़ों को leucorrhea नाम की बीमारी होती है तो उसमें काफ़ी फ़ायदेमंद है, या फिर एक डिजीज़ होती है पेल्विक इन्फ्लामेटरी डिजीज़, जिसको आप पीआईडी भी बोलते हैं, जो कि लेडीज़ों में होती है, तो उसमें काफ़ी फ़ायदेमंद है। या फिर लेडीज़ों में इनफर्टिलिटी की शिकायत है, या फिर मिसकैरेज हो चुका है, या फिर बोलूँ तो यूटेरस के लिए काफ़ी अच्छा है, यूटेरस को ये मजबूत करती है, हेल्दी रखती है। और जिन लेडीज़ों के पीरियड्स इरेगुलर हैं तो उनके लिए भी काफ़ी अच्छी होती है। या फिर आफ्टर डिलीवरी, मतलब जो लेडीज़ होती हैं डिलीवरी के बाद बहुत सारी प्रॉब्लम हो जाती है उनको, जैसे कि कई बार देखा होगा कि उनको सर दर्द होता है, या फिर एनर्जी की कमी लगती है, या फिर चक्कर जो है आते हैं, या फिर कमर दर्द होती है, तो इन सारी कंडीशनों में लेडीज़ ले सकती हैं। तो देखिए लेडीज़ों के लिए तो एक प्रकार से बोलूँ तो ये tonic है। और इसके अलावा ये जो है मेल और फीमेल दोनों के reproductive system के लिए काफ़ी अच्छी मेडिसिन है। और मेल लोगों में अगर कोई सेक्सुअल प्रॉब्लम है तो उसमें भी ये फ़ायदा करती है। और इसके अलावा डाइजेशन के लिए भी काफ़ी अच्छी है, डाइजेशन को भी जो है ये इम्प्रूव करती है या फिर ठीक करती है। तो देखा आपने इसके कितने सारे फ़ायदे हैं। तो इधर देखिए जो फीमेल है ना, तो फीमेल का मैं इधर tonic इसको बोल सकता हूँ। लेडीज़ लोग इसको एज ए tonic भी ले सकती हैं अगर कोई बीमारी नहीं है तब भी।
अब हम इसके डोज के बारे में बात करें तो देखिए दो से चार चम्मच जो है आपको एक बार में लेना होता है और आप इसको जो है एक दिन में दो बार तक ले सकते हैं। लेकिन बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, बहुत कम प्रॉब्लम है तो आप चाहें तो एक दिन में इसको एक बार लीजिए और एक बार से फ़ायदा नहीं मिलता है तो उस कंडीशन में आप इसको दो बार कर दीजिए एक दिन में। और इसको जो है कुछ भी खाने के पहले या खाने के बाद भी ले सकते हैं, बस आधे घंटे का डिफरेंस होना चाहिए। और इसको जो है दूध के साथ ले सकते हैं या फिर पानी के साथ भी ले सकते हैं, लेकिन दूध के साथ लोगे तो अच्छा रिजल्ट मिलेगा, अच्छा फ़ायदा मिलेगा आपको। अब देखिए मेल फीमेल कोई भी इसको ले सकते हैं। आप बच्चों के लिए मेडिसिन नहीं है और जो प्रेग्नेंट लेडी है तो प्रेग्नेंट लेडी को बिना गायनेकोलॉजिस्ट के या डॉक्टर के सलाह करे बिना इस Supari Pak को नहीं लेना है, क्योंकि प्रेगनेंसी में अननेसेसरी कोई भी मेडिसिन नहीं ली जाती है बिना डॉक्टर के सलाह करे बिना। अब हम इसके साइड इफेक्ट के बारे में बात करें तो देखिए साइड इफेक्ट इसका कुछ भी नहीं है, लेकिन अगर आप इसको ओवरडोज में ले लेते हो तो हो सकता है कि पेट वगैरह ख़राब हो जाए। और देखिए जो डायबिटीज़ है, जिनको डायबिटीज़ वालों को नहीं लेना है, क्योंकि इसमें जो है शहद है और शक्कर भी यूज़ हुई है जो कि डायबिटिक के लिए बेकार होते हैं। अब इधर कोई दूसरी मेडिसिन आपकी पहले से चल रही है तो उसके साथ इसको ले सकते हैं, नहीं तो बिल्कुल ले सकते हो। जैसे कि आपकी एलोपैथी मेडिसिन चल रही है तो आप क्या करिए कि इसको दो से तीन घंटे बाद ले लीजिए। अब इधर कब तक लेना है तो डिपेंड करता है कि क्या प्रॉब्लम है। आप इसको तीन से छः महीने लेकर देखिए, आपको अच्छा फ़ायदा मिलेगा। और कुछ-कुछ ऐसी कंडीशन होती है कि ये लंबे समय तक भी लेना पड़ सकती है, क्योंकि लेडीज़ों में देखा गया है कि बहुत सारी ऐसी बीमारी होती हैं जो कि मेडिसिन जो होती हैं वो थोड़े लंबे समय तक लेना पड़ सकता है। तो उसके लिए जो है आप डॉक्टर से कंसल्ट करें तो बेहतर रहेगा। अब रिजल्ट कब तक मिलेगा तो देखिए कम से कम इसको एक से दो महीना लेकर देखिए, एक से दो महीने में आपको कुछ ना कुछ फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। अब इधर मैं कुछ एडवाइस देना चाहूँगा, अगर आप Supari Pak लेते हो तो, जैसे कि अल्कोहल नहीं लेना है, स्मोकिंग नहीं करना है, जंक फूड, फ्राई खाना, ज़्यादा मीठा खाना, मिठाई खाना, मैदे से बनी चीज़ें, ये सब नहीं खाना है। इसके अलावा अगर आपका मोटापा है या वजन ज़्यादा है तो उसको कंट्रोल करिए, या फिर थायराइड की बीमारी है या फिर आपको डायबिटीज़ है तो उसको भी कंट्रोल करिए। इसके अलावा आपको जो है टाइम का ख्याल रखना है, लाइफ स्टाइल का ख्याल रखना है, मतलब टाइम पर नाश्ता करना है, टाइम पर खाना खाना है, टाइम पर मेडिसिन खाना है और टाइम पर सोना है, और कम से कम एक दिन में आठ घंटे की नींद लेना ज़रूरी होती है। इसके अलावा आप फाइबर वाला खाना ज़्यादा खाइए, सलाद खाइए, फ्रूट्स खाइए। अगर आप डायबिटिक पेशेंट हैं तो फ्रूट्स को नहीं खाना है। इसके अलावा आप जूस पी सकते हैं और हल्की फुल्की एक्सरसाइज भी कर सकते हैं। और एक्सरसाइज के लिए टाइम नहीं मिलता है तो वॉकिंग करिए, योगा करिए। अगर आप ये मेरी एडवाइस फॉलो करोगे तो आपको अच्छा खासा रिजल्ट मिलेगा इस Supari Pak का। तो मेरा वीडियो इधर ही खत्म होता है। अभी भी कोई डाउट है तो कमेंट द्वारा मुझसे पूछ सकते हो। और अगर आपको इस टाइप से और भी वीडियो देखना है हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड, जो कि मैं डेली बनाते रहता हूँ, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप बने रहिए, देखते रहिए आपके अपने चैनल में knowledge 4 care.